तो आप सबका स्वागत है। आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं eight two nine zero two Ahmedabad Mumbai Central Tejas Express. तो ये तेजस एक्सप्रेस का पार्ट टू है और मैं आपका पार्ट टू में स्वागत कर रहा हूँ। और अभी तक आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो जल्दी से जाके पार्ट वन देख लो, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। और पार्ट वन पे बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत धन्यवाद आप आपका, आपने बहुत ही पसंद किया पार्ट वन को। तो चलो, सामने से कॉन्कॉर आ रही है with W A W G five locomotive. तो अभी यहाँ से नडियाद है sixteen point three kilometre left. तो चलो अब अपनी ट्रेन को थोड़ा सा भगाते हैं, वन ट्वेंटी के करीब ले जाते हैं अब, क्योंकि वन हंड्रेड एंड सेवन के करीब हमारी स्पीड हो चुकी है। तो फिर से हम एक्सीलेट करते हैं और नडियाद पे तो हम टाइम पे नहीं हो पहुंच पाएंगे, तो जितना हो सके उतना हम टाइम पे पहुंचने की कोशिश करेंगे अपनी तेजस एक्सप्रेस को लेके। बाकी देखते हैं कब तक हम पहुंच पाते हैं नडियाद तक। और हमें ऑन टाइम ही रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम लेट हुए तो जो हमारी I R C T C जो ये ट्रेन चला रही है उसको क्या है कि पेनल्टी होगी, और जो ट्रैवलर्स है उनको हर एक घंटे के लिए हंड्रेड रुपीज़ तक रिफ़ंड करना पड़ेगा। तो हम नहीं चाहते। अगर ये I R C T C के नियम में है कि अगर जो I R C T C train चला रहा है और वो ट्रेन एक घंटे के ऊपर लेट होती है तो सौ रुपये रिफ़ंड मिलेंगे ट्रैवलर को, और दो घंटे से ज़्यादा होती है तो ढाई सौ रुपये तक का रिफ़ंड मिलता है पैसेंजर को। तो हम ये नहीं चाहते कि हमारे I R C T C को अपनी पैसेंजर को पैसे वापस देने पड़े और जो अपना टाइम टेबल है वो भी ख़राब ना हो। वैसे हम अपनी ट्रेन को चलाएंगे। तो चलो अब थोड़ी ही देर में हम नडियाद स्टेशन पे पहुंचने वाले हैं। सात बजकर चौदह मिनट हुए हैं, तो एक बार देख लेते हैं। हाँ चलो, गेम भी आज तो एकदम स्मूथ रिकॉर्ड हो रहा है। हमने पार्ट वन में देखा कि थोड़ा सा एंड पार्ट आने पर थोड़ा थोड़ा लैग होने लगा था, जो वीडियो रिकॉर्डिंग था वो मेरा, उसके लिए सॉरी, पर मैंने इसमें पूरा कोशिश किया है मेरा कि लैग ना हो। बाकी अब तो मेरे पीसी की जो मर्जी हो। और सामने से कोई ट्रेन आ रही है, ये one six five three four.
K S R Bangalore Jodhpur express, तो बेंगलोर जोधपुर एक्सप्रेस जा रही है with W D P four. तो बहुत ही स्पीड में गई वो ट्रेन, तो हम भी थोड़ी स्पीड बढ़ाते हैं और आगे बढ़ते हैं नडियाद स्टेशन की तरफ। और ये गोठा स्टेशन को हम स्किप मारेंगे फुल स्पीड में। और इस तरफ कोई ट्रेन भी खड़ी है गोठा स्टेशन पे, दोनों साइड लूप लाइन पे ट्रेनों को खड़ा कर दिया गया है। तो तेजस आने वाली है तो सब ट्रेनों को खड़ा ही कर देते हैं। तो बहुत ही हाई प्रायोरिटी अभी तो मिलती हुई, और पूरे के पूरे अभी तो दूर दूर तक नडियाद तक हमें दूर दूर तक ग्रीन सिग्नल है। तो ये W D G four W D G five के साथ कॉन्कॉर्स सिंगल स्टैक ट्रेन, तो इधर तो डबल स्टैक नहीं होगी क्योंकि इलेक्ट्रिक लाइन है, वो भी नीचे तार है। अगर वो रेवाड़ी साइड होती तो वहाँ पे तो ऊंचे ऊंचे तार लगाए हुए हैं, पर यहाँ ये नहीं है। नॉर्मली वो थी कि जो वायर होते हैं वो नॉर्मल साइज पे ही लगे हुए हैं। तो सात बजकर सोलह मिनट हो चुके हैं और नाइन पॉइंट फाइव किलोमीटर अभी बाकी लेफ्ट रह गया है नडियाद स्टेशन। तो टाइम से तो चूक ही जाएंगे, तकरीबन एक मिनट में हमें अब नडियाद पहुंचने में पहुंचने का टाइम हो जाएगा। पर हम ट्राई करेंगे जितना हो सके उतना अपनी ट्रेन को नडियाद स्टेशन पे ऑन टाइम तो नहीं ले जा सकते, पर जितना हम टाइम कवर सक, कर सकते हैं उतना टाइम कवर करने की कोशिश करेंगे। और I think सामने से कोई डीजल लोकोमोटिव के साथ कोई ट्रेन आ रही है, तो देखते हैं कौन सी ट्रेन है जो हमें क्रॉसिंग देने वाली है। और पिछले जो पार्ट वन में मैंने बाद में देखा कि जो पार्ट वन मैंने रिलीज़ करने से पहले देखा था कि उसमें गेम की साउंड कम आ रही थी, तो उसके लिए भी सॉरी, मैंने इसमें फ़िक्स करने की पूरी को, कोशिश की है। I hope fix हो जाए। और सेवन पॉइंट सिक्स किलोमीटर अब नडियाद स्टेशन यहाँ से लेफ्ट रह गया है और अपोजिट लाइन का सिग्नल है ग्रीन। तो ये तेजस अब चालू हो चुकी है। जैसा कि आपको पता होगा कि आज इसका इनॉग्रल रन हुआ है, तो आज इनॉग्रल रन के दिन हम ये पार्ट टू अपना रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो देखते हैं आज हम कब कहाँ तक अपनी जर्नी कर पाते हैं। तो आगे चार किलोमीटर के बाद हमें रेड सिग्नल दिखाई दे रहा है, तो रुकना पड़ेगा, चार किलोमीटर के बाद रेड सिग्नल है। तो तो आज इसका इनॉग्रल रन हुआ है और आज ही हम अपना पार्ट टू रिकॉर्ड कर रहे हैं।
और देखते हैं सामने से I think कोई ट्रेन आ रही है, देखते हैं कौन सी ट्रेन है। ये है six nine one two seven Anand Ahmedabad M E M U train. तो बहुत ही स्लो जा रही है, उतनी मैं एम ई एम यू है तो स्लो ही जाएगी। तो चलो अब अपना टोटल पावर रिलीज़ कर देते हैं पूरा और ब्रेक्स लगाने के लिए तैयार रहते हैं, क्योंकि तीन किलोमीटर के बाद अब हमें रेड सिग्नल दिखाई दे रहा है। और ये M E M U train को पता नहीं कहाँ डाला जाएगा, क्योंकि गोठाज पे तो दोनों लाइन जहाँ पे प्लेटफॉर्म था वहाँ पे गुड्स ट्रेन थी, I think उसे निकाल दिया जाएगा आगे और मेमू को ले लेंगे लूप लाइन पे, ताकि प्लेटफॉर्म पे ट्रेन लग जाए, जैसा कि हमने पिछले स्टेशन पे देखा। तो चलो ऑलमोस्ट हमें स्टेशन तक जाने का सिग्नल मिल गया है, तो हम ब्रेक्स नहीं लगाते। और सामने कोई डीजल लोकोमोटिव के साथ कोई ट्रेन आ रही है, देखते हैं कौन सी ट्रेन है जो डीजल लोकोमोटिव के साथ हमें अप्रोच करने वाली है। और नडियाद यहाँ से चार पॉइंट दो किलोमीटर अब लेफ्ट रह गया है। तो चलो फटाफट से थोड़ा एक्सलेट अब हम करते हैं अपनी ट्रेन को। पचपन परसेंट में थ्रोटल ओपन कर देता हूँ तो ज़्यादा स्पीड नहीं बढ़ेगी। और सिग्नल है डबल येलो और बहुत ही तेज़ स्पीड में I think कोई ट्रेन एल्को लोकोमोटिव के साथ हमें अप्रोच कर रही है। देखते हैं कौन सी ट्रेन है जो एल्को लोकोमोटिव के साथ हमें, नहीं ई एम डी लोकोमोटिव है ये, Boxen H L with W D G four. तो बहुत ही बढ़िया स्पीड में डब्ल्यू डी जी फोर के साथ बॉक्सन एच एल हमें क्रॉस देती हुई। तो चलो अब हमें नडियाद तक पहुंचने का, यानी कि नडियाद स्टेशन तक पहुंचने का हमें सिग्नल मिल गया है। तो अपनी ट्रेन को ले जाते हैं सीधे और फटाफट से जाएंगे। टोटल मैंने पूरा जीरो परसेंट कर दिया है। धीरे धीरे अब, अब ब्रेक्स लगाएंगे क्योंकि अब स्टेशन पास आने वाला है। तो चलो देखते हैं कितना लेट होती है हमारी ट्रेन नडियाद स्टेशन पे। और कोई ट्रेन भी आ रही है I think diesel locomotive के साथ, देखते हैं कौन सी ट्रेन है जो हमें डीजल लोकोमोटिव के साथ अप्रोच करने वाली है हमारे अपोजिट लाइन पे। तो चलो अब धीरे धीरे ब्रेक्स लगाना चालू करेंगे। तो एक बार ही गेम को सेव कर लेते हैं। हाँ रिकॉर्डिंग बढ़िया चल रही है आज तो। और हमारे बाजू में भी कोई बी टी पी एन खड़ी है साबरमती स्टेट के डब्ल्यू डी जी फोर के साथ, आप देख सकते हो। और इधर से भी सामने से भी कोई ट्रेन आ रही है, देखते हैं कौन सी ट्रेन है जो हमें नडियाद स्टेशन पे मिल रही है। तो ये है one six three one two Kochuveli Shri Ganganagar weekly express. तो ये नडियाद स्टेशन पे इसका स्टॉपेज नहीं है। तो बहुत ही बढ़िया स्पीड में स्किप मार रही है नडियाद स्टेशन को।
तो इस तरफ हम नडियाद स्टेशन पे आ गए हैं और B C N H L खड़ी है और बहुत ही स्पीड में हमारा यहाँ पे नडियाद में एंटर कर रहे हैं। इतनी ज़्यादा हमें स्पीड नहीं चाहिए, भले ही हम लेट हो, पर हम अपने पूरे रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करेंगे। B C N H L खड़ी है और इस तरफ कोई पता नहीं कौन सा ये ले जा रही है। I think कुछ पेट्रोलियम प्रोडक्ट लेके आ जा रही है, लिट्री लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस यानी कि एल पी जी लेके जा रही है ये। इसे लूप लाइन पे खड़ा किया है और अभी अभी गांधीधाम श्री गंगानगर वीकली एक्सप्रेस ने उसे ओवरटेक भी किया है। पीछे देखते हैं हमारी पूरी ट्रेन अभी नहीं आई है प्लेटफॉर्म पे, तो थोड़ी ही देर में प्लेटफॉर्म पे आ जाएगी। तो थोड़ा सिग्नल के पास जाके रुकते हैं। तो तकरीबन देखते हैं हम यहाँ से गाड़ी उठाने के बाद देखते हैं कि कितना लेट होते हैं नडियाद स्टेशन पे। तो धीरे धीरे अब ब्रेक्स लगाते हैं। आप देख पा रहे हो कि हमारी ट्रेन नडियाद स्टेशन पे कैसे एंटर कर रही है और ये रुक गई। और यहाँ पे हमें पचास सेकंड का यहाँ पे स्टॉपेज मिला है। तो एक बार ये गेम को सेव कर लेते हैं। और नडियाद ग्रीन सिटी जो कि मेरा होम टाउन है, आपको पता होगा अगर आपने पार्ट वन देखा हो तो, नडियाद the green city, यहाँ पे मेरा घर है नडियाद जंक्शन, आप देख पा रहे हो। तो बहुत ही बखूबी बना हुआ है ये नडियाद स्टेशन, एग्जैक्ट जैसा कि हमें रियलिटी में लगता है वैसा ही। पर ये तो यहाँ पे थोड़ा क्या है कि बिल्डिंग्स है, पर ये यहाँ पे बिल्डिंग्स नहीं दिखाई गई, यानी कि प्लेटफॉर्म के नीचे उतर से ही सीधा जंगल टाइप बना दिया है। और पीछे बिल्डिंग दिख रही है वो तो बहुत ही बढ़िया लग रही है, रियलिस्टिक लुक दे रही है हमें। पर जो इस तरफ प्लेटफॉर्म के बाजू में ही अगर कुछ बिल्डिंग जैसा बना दिया होता स्टेशन की तो अच्छा रहता। तो चलो हमारे जाने का टाइम हो गया है। I hope Ramesh Mahajan जी लगा दे, वैसे तो कोई भरोसा नहीं उनका, अभी तो बहुत बिजी रहते हैं। तो पता नहीं फिर से कोई ब्रेकिंग प्रॉब्लम में ग्लिच हो गया है। चलो हो गई हमारी डायनेमिक ब्रेक्स ऑन। हॉर्न बजाना हम क्यों भूल जाते हैं। चलो बजा दिया हॉर्न। और हमने वेब सेवन को भी बोल दिया है भाई एक्सलेट करो ट्रेन को। तो देखते हैं वेब सेवन कैसा एक्सलेशन कर पाता है यहाँ पे।
तो देखते हैं अपना लास्ट कोच जब प्लेटफॉर्म से निकलता है तब अपनी ट्रेन की स्पीड क्या होती है, ये ट्रैक मॉनिटर में देखेंगे। और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर करना और वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि अगर आप वीडियो को पूरा देखते हो तो मेरे को थोड़ा सा ही वॉच टाइम अब बाकी रह गया है मोनेटाइजेशन के लिए। तो आप वीडियो को अगर यहाँ तक देख लिया है तो पूरा देखना, ताकि थोड़ा सा वॉच टाइम भी मेरा बढ़े और मेरा जो मोनेटाइजेशन है वो जल्दी से ऑन हो जाए। एक हज़ार सब्सक्राइबर तो हो ही चुके हैं और एक हज़ार सब्सक्राइबर करवाने के लिए आप सबको धन्यवाद, जिसने भी अभी तक सपोर्ट किया है, आगे भी ऐसा सपोर्ट बनाए रखना। तो अराउंड सत्तावन किलोमीटर पर आवर की स्पीड पकड़ ली है हमारी ट्रेन ने, जब प्लेटफॉर्म से हमारी ट्रेन निकली थी। तो आपका ये सपोर्ट चाहिएगा मेरे को, वीडियो को पूरा देखना। अभी तक आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि मैं ऐसी ही एक्टिविटी लाता रहता हूँ। ये बाय the way ये एक्टिविटी मेरे खुद की बनाई हुई है और ये रूट KHANDESH रूट के लिए मैंने एक्टिविटी बनाई। और सामने से one six double three six Nagercoil Gandhidham express with W D M three है, dual W D M three है एर्नाकुलम साइड के। तो वीडियो को लाइक भी कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना अगर आप नए हो तो, बहुत ही सपोर्ट हो जाएगा। और वीडियो को तो पूरा देखना ही है आपको, और वीडियो को शेयर भी जितना करोगे आप उतना मेरे लिए अच्छा होगा। आप अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ, जिसे भी जो यानी कि ट्रेन्स पसंद है उस उसके साथ आप शेयर कर सकते हो वीडियो। तो क्या है कि मेरे को भी हेल्प हो जाएगी थोड़ी। तो चलो अब थोड़ा स्पीड को कंट्रोल में लाते हैं, वन ट्वेंटी की स्पीड लिमिट है। तो ये बात आप थोड़ी हेल्प कर देना, थोड़ा सब्सक्राइबर और, और थोड़ा सा ही वॉच टाइम अब बाकी बाकी रह गया है मोनेटाइजेशन अप्रूवल के लिए। तो आप जितना हो सके उतना वीडियो को देखें, अपने फ्रेंड्स को भी बोले कि वीडियो को देखे और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलो आगे I think कोई स्टेशन आने वाला है। तो वन ट्वेंटी के करीब अब हमारी स्पीड मेंटेन हो रही है, तो अभी ये स्पीड थोड़ी देर मेंटेन रख करने की कोशिश करते हैं।
हॉर्न बजाते हैं। B T P N to आ गई। तो चलो यहाँ से हमारा सेकंड फेज़ का ट्रैफिक शुरू हो गया है। तो चलो सेकंड फेज़ का ट्रैफिक शुरू हो गया है हमारा, तो अच्छी बात है, सही से चल रहा है ट्रैफिक। वैसे तो सेकंड फेज़ का ट्रैफिक पहले से ही शुरू हो गया था जब नागरकोइल एक्सप्रेस आई थी, तो बहुत ही बढ़िया तरीके से मैंने सेट किया हुआ ट्रैफिक। सेकंड फेज़ का भी एग्जैक्ट जो टाइम मैंने टाइमिंग यानी कि कैलकुलेशन लगाया था वैसा ही हुआ, जैसे कि मैंने कैलकुलेशन लगाया था कि हम जब नडियाद से निकलेंगे तब नागरकोइल हमें क्रॉस होगी, तो वैसा ही हुआ। और ये उत्तरसंडा स्टेशन को हम स्किप मारते हुए आपको मैं एक बात बता देता हूँ कि ये उत्तरसंडा स्टेशन ही है, देख लो, बाद में मत बोलना भाई साहब कि आप गलत बोल रहे हो, क्योंकि यहाँ पे तो मेरे को नाम पता ही रहेंगे, क्योंकि ये मेरे होम टाउन के आजू बाजू का एरिया है। तो थोड़ी सी ओवर स्पीड हो गई है, उतनी ओवर स्पीड नहीं करनी, उतनी क्या ज़रा भी ओवर स्पीड नहीं करनी। ब्रेक से रिलीज हो जा भाई, चलो हो गया। पता नहीं क्या ग्लिच हो रखा है कि ब्रेक रिलीज होते ही नहीं है मेरे। तो ये प्रॉब्लम जब भी मैं एक एक टेस्ट कर रहा था तभी भी मेरे को ये प्रॉब्लम आ रहा रहा था, पर पता नहीं कहाँ क्या ये प्रॉब्लम है। एक्ट का लोको यानी कि लोकोमोटिव का कोई फाइल का प्रॉब्लम है या openrails का एक्ट का तो प्रॉब्लम नहीं हो सकता। और एक सौ साठ तक हमारी ट्रेन जा सकती है, जैसा कि आप जनरेटर कार के साइड में लिखा है एक सौ साठ kilometre per hour. I think आप देख पा रहे हो या नहीं, ये देख सकते हो आप कि यहाँ पे लिखा हुआ एक सौ साठ किलोमीटर। तो ये कोचेस एक सौ साठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक जा सकते हैं, पर हमारा जो सेक्शन की स्पीड लिमिट है वो है एक सौ बीस, तो हम एक सौ बीस के ऊपर नहीं जाएंगे। वैसे तो यूजुअली जो ये सेक्शन पे शताब्दी चलती है और अपना गरीब रथ चलता है, गरीब रथ एक सौ पच्चीस मैक्सिमम परमिसेबल स्पीड है। दुरंतो जो चलती है पुणे वो एक सौ तीस है, जो राजकोट Ahmedabad है वो एक सौ बीस है, और शताब्दी सबसे ज़्यादा एक सौ तीस, दुरंतो एक सौ तीस। अब ये तेजस भी एक सौ तीस पे चलेगी, डबल डेकर भी एक सौ तीस पे चलती है। तो बहुत सारी यानी कि तीन चार ट्रेन ऐसी है जो ये सेक्शन पे एक सौ तीस करती है, पर हमारे रूट में एक सौ बीस की स्पीड लिमिट है, तो कोई बात नहीं, हम एक सौ बीस पे चलाएंगे।
तो नडियाद पे तकरीबन हम तीन मिनट लेट हो गए थे, तो चलो कोई बात नहीं, उतना तो चलेगा, पैसेंजर को रिफ़ंड नहीं देना पड़ेगा। पर हम एक एक घंटे से ज़्यादा लेट होते हैं तभी तभी हमारे यानी कि I R C T C आपको रिफ़ंड देगा, अदरवाइज़ नहीं मिलेगा आपको। हाँ, एक घंटे से कम हुई तो सामने से ट्रेन आ गई one six double three eight Ernakulam Okha express with Ernakulam से डब्ल्यू डी एम थ्री है। तो ओखा एर्नाकुलम आनंद स्टेशन से स्टॉपेज लेके सीधा अहमदाबाद की तरफ बढ़ रही है। इसका नडियाद पे स्टॉपेज नहीं है और हमारा आनंद पे स्टॉपेज नहीं है। उसका आनंद पे था, हमारा आनंद पे नहीं है ओखा एर्नाकुलम एक्सप्रेस का। तो बहुत ही भयंकर स्पीड में ये नडियाद स्टेशन को मैं बोल रहा बोल यानी कि क्या बोल रहा हूँ मैं भूल गया। हाँ, तो ये बहुत ही बढ़िया स्पीड में नडियाद स्टेशन से स्किप मारती है। जब भी ये निकलती है, अप जाती है या डाउन जाती है, तो बहुत ही बढ़िया स्पीड में ये ट्रेन नडियाद स्टेशन को स्किप मारती है, बहुत ही बढ़िया लगता है। और ये कंजरी बोरिया स्टेशन को हम स्किप मार रहे हैं। और ये आप जो फैक्ट्री देख रहे हो वो अमूल की फैक्ट्री है, जहाँ पे पशु जो होते हैं यानी कि गाय भैंस, उसके लिए जो दान आता है यानी कि फीड, इंग्लिश में फीड बोलते हैं, हिंदी में पता नहीं क्या बोलते हैं, वो बनता है। और ये ब्रिज आप देख पा रहे हो कि बहुत ही ऐसा ही ब्रिज वहाँ पे बनाया हुआ है कंजरी बोरिया स्टेशन से नीचे जैसे ही आप निकलते हो वह ऐसा ही ब्रिज बनाया हुआ है और क्रॉस होता है ऐसे ही। तो बहुत ही रियलिस्टिक ही लगता है जब भी मैं यहाँ आता हूँ, यानी कि ये सेक्शन पे आता हूँ। तो अभी तक भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दे और आप कमेंट में बता दो मेरे को कि आपको एक्टिविटी कैसी लग रही है, वीडियो कैसी लग रही है, वीडियो में कुछ इम्प्रूवमेंट करनी है या नहीं तो मैं करूँ। तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना कि कुछ गलती हो या कुछ इम्प्रूव करना हो तो मैं कर दूँ। तो इक्यावन एफ पी एस अभी तो यहाँ पे मिल रहे हैं और तीन किलोमीटर के बाद रेड सिग्नल है, तो थ्रोटल को पूरा रिलीज़ कर देते हैं। पता नहीं क्यों हमें यहाँ पे फिर से रेड सिग्नल दिया हुआ है। तो I think हमारे आगे कोई ट्रेन चल रही है जो हमारा रास्ता रोक रही है। तो मुझे तो आनंद स्टेशन को बहुत ही गंदी वाली स्पीड में पूरा वन ट्वेंटी के वन ट्वेंटी पे मेरे को स्किप मारना था, पर नहीं मार पाऊँगा क्योंकि हमारी आगे कोई ट्रेन चल रही है और हमें सिग्नल नहीं मिला है अभी। तो देखते हैं अब क्या होता है।
अगर ट्रेन नहीं होती तो मैं आनंद स्टेशन पे बहुत ही गंदी वाली स्पीड में निकालता गाड़ी को, वन ट्वेंटी के वन ट्वेंटी। तो चलो अब धीरे धीरे ब्रेक्स लगाते हैं, क्या करें। और कोई एक्टिविटी में देखेंगे कि अगर हम हमें मौका मिला तो आनंद स्टेशन को फुल स्पीड में स्किप मारेंगे और देखेंगे कि कैसा लगता है। तो, तो मैं जब भी आनंद स्टेशन को स्किप मारता हूँ फुल स्पीड में, जहाँ स्टॉपेज, जो ट्रेन का स्टॉपेज नहीं रहता, तो बहुत अच्छा लगता है। क्योंकि बहुत सारी ट्रेन ऐसी है जो मेरे होम टाउन नडियाद पे नहीं रुकती और वो सीधा आनंद जाके रुकती है। पता नहीं क्यों कि आनंद से बड़ी सिटी नडियाद है, तब भी वो ट्रेन नहीं रुकती नडियाद, वो सीधा आनंद जाके रुकती है। और don't know why, क्या लॉजिक है। तो बड़ी सिटी तो नडियाद है, पर जो ये आनंद पे सीधा जाके रुकते हैं, यानी कि सीधा स्टॉपेज आनंद रहता है Ahmedabad से आती है तो। और जो वडोदरा से आती है वो सीधा नडियाद स्किप करके Ahmedabad निकल जाती है। तो ब्रेक्स लगाते हैं, आनंद को हम अप्रोच करने वाले हैं। वैसे कोई मेरी पर्सनल दुश्मनी नहीं है आनंद से, बहुत ही बढ़िया वेल यानी कि वेल मैनेज्ड सिटी है और बहुत ही बढ़िया डेवलपमेंट किया गया है आनंद में, और बहुत ही अच्छी सिटी जो एशिया की सबसे बड़ी मिल्क डेयरी है वो आनंद में पाई जाती है। जो अमूल के नाम से आप जो दूध पीते हो वो आनंद में बनता है और पूरे इंडिया में एक्सपोर्ट यानी कि उसको भेजा जाता है और विदेशों में भी जाते हैं कई अमूल के प्रोडक्ट। तो जो जितने भी अमूल के प्रोडक्ट्स बनते हैं उसमें ज़्यादातर प्रोडक्ट ये आनंद के आजू बाजू ही बनते हैं। जो आप चॉकलेट खाते हो, आइसक्रीम खाते हो, वो भी यहाँ आनंद में ही बनते हैं। और बहुत ही बड़ी दूध की डेयरी है यहाँ पर। ये अपने प्लेटफॉर्म छोड़ेंगे तो अब दे, देखेंगे कि है या नहीं, दिखती है या नहीं हमारे रूट में। वरना आप रियल में आओगे तो जैसे ही आप प्लेटफॉर्म छोड़ोगे, यानी कि Ahmedabad की तरफ से आ रहे हो तो जैसे ही प्लेटफॉर्म छोड़ोगे वैसे ही आपको अमूल की फैक्ट्री दिख जाएगी इस तरफ, यानी कि अपोजिट लाइन की तरफ। और अगर आप वडोदरा आ रहे हो, वडोदरा से आ रहे हो तो आपको आनंद से पहले आपको अमूल की फैक्ट्री देखने को मिल जाएगी, वो ट्रेन में से ही दिख जाएगी।
तो काफ़ी एफ पी एस ड्रॉप होते हुए यहाँ पर। I think सामने से कोई ट्रेन आ रही है और बहुत सारी train I think Anand station पे खड़ी हुई है, इसी वजह से हमें यहाँ पर एफ पी एस भी इतने गिर गए हैं। और आप देख पा रहे हैं कि कितनी बढ़िया सीनरी लगाई हुई है यहाँ आनंद स्टेशन पे रमेश महाजन जी ने। तो धीरे धीरे अब सिग्नल के पास जाके रुकते हैं, थ्रोटल पावर नहीं देंगे, ऐसे ही रुका देते हैं अपनी ट्रेन को। वैसे भी हम हमारी ट्रेन क्लाइंब कर रही है तो ब्रेक्स लगाने पड़ेंगे, क्योंकि हम ढलान पे जो वापस लुढ़क जाएगी अगर हम ब्रेक रिलीज़ करते हैं तो। तो देखते हैं आगे कौन सी ट्रेन खड़ी है जिसकी वजह से हमें आनंद स्टेशन के आउटर में खड़ा कर दिया गया और सामने से भी कोई ट्रेन आ गई है। देखते हैं वो कौन सी ट्रेन है। तो आगे कोई ट्रेन गई है, तो अब हमें सिग्नल मिल गया है, तो चलो अपनी ट्रेन को ले आते हैं यहाँ आनंद पे। तो कोई ट्रेन यहाँ पे स्टॉपेज ले रही है और निकल भी दी स्टॉपेज लेके। ये one six double three four Thiruvananthapuram Central Veraval Express with W D M three A, Ernakulam state के डब्ल्यू डी एम थ्री है। एक ई एम यू भी खड़ी है और उसके बाजू में कोई कौन सी ट्रेन है, एक्सप्रेस है या सुपर फास्ट ट्रेन है, नहीं I think passenger train कोई खड़ी है। बहुत सारे मुझे जनरल कोचेस दिखाई दे रहे हैं। तो चलो देखते हैं कि आनंद स्टेशन तक पहुंचते पहुंचते हमारी स्पीड क्या होती है और हम कितनी स्पीड को गेन कर पाते हैं। वैसे तो आप देख सकते हो कि हमारी ट्रेन क्लाइंब कर रही है, तो बहुत ही बढ़िया स्पीड पकड़ ली तिरुवनंतपुरम सेंट्रल वेरावल एक्सप्रेस ने, ड्यूल एल्को लोकोमोटिव के साथ थी। तो ये कोई एक्सप्रेस या सुपरफास्ट ट्रेन है जिसे ये तिरुवनंतपुरम सेंट्रल वेरावल एक्सप्रेस ने ओवरटेक किया। तो बहुत सारा डीजल लोकोमोटिव के साथ ट्रैफिक हमें देखने को मिल रहा है यहाँ पर। तो चलो पचपन साठ की स्पीड तो हमने गेन कर लिया, तो बहुत ही बढ़िया एक्सेलरेशन हमारे वेब सेवन ने दिखाया है। तो यहाँ से देखते हैं, तो बहुत ही बढ़िया स्पीड में स्किप मारा हमने आनंद स्टेशन को, तकरीबन अस्सी की स्पीड थी। तो चलो अपने पैसेंजर व्यू में आ जाते हैं और वटवा सेट पे W D F W D G three with milk train, यानी कि मिल्क प्रोडक्ट को ले जा रही है ये ट्रेन। और आप देख सकते हो, मैं थोड़ा कैमरा ऊपर करके देख दिखा देता हूँ कि ये जो आप बड़े बड़े क्या बोलते हैं इसको टैंक देख रहे हो, ये अमूल की फैक्ट्री को दर्शा रहे हैं और इसमें एक्चुअली दूध रखा जाता है। तो चलो, इतनी अच्छी तो नहीं बनाई हुई अपने रूट में, पर आने वाले दिनों में ये अपडेट होती रहेगी। और ये आप जो ट्रैक देख रहे हो वहाँ मुड़ गए, वो जाते हैं अपने पेटलाद की तरफ, यानी कि खंबात पेटलाद की तरफ जाते हैं। तो बहुत ही यानी कि सिंगल लाइन सेक्शन है और डीजल सेक्शन है, सिंगल लाइन डीजल सेक्शन है। तो thirty nine point five kilometre अब लेफ्ट रह गया है वडोदरा स्टेशन और आठ बजकर दो मिनट पे हमें पहुंचना है। तकरीबन बाईस किलोमीटर के लिए हमें बाईस मिनट बाकी है thirty nine point three kilometre करने के लिए। और आगे सिग्नल नहीं है हमारे पास, तो I hope हमें सिग्नल मिल जाता तो अच्छा रहता, मज़ा आ जाती अगर हमें सिग्नल मिल गया होता तो। पर आगे हमें कोई ट्रेन चल रही है उसकी वजह से हमें सिग्नल नहीं मिल रहे। तो I hope वो जो भी ट्रेन आगे चल रही है उसे लूप लाइन पे लिया जाए आगे स्टेशन पे। तो ले लिया आगे स्टेशन पे, हमारी सुन ली रेलवे अथॉरिटी ने। और आगे I think आनंद के बाद वडोदरा स्टेशन है, वहाँ पे वो ट्रेन को लूप लाइन पे लिया जा रहा है। तो चलो अब थोड़ा एक्सलेट अपनी ट्रेन को करते हैं। I think हम वहाँ तक पहुँचेंगे तब तक हो जाएगी स्पीड वन ट्वेंटी के करीब। तो चलो, यानी कि वहाँ जब तक हम तीन किलोमीटर कवर करेंगे तब तक वो ट्रेन लूप लाइन पे चली जाएगी और हम उसे फुल स्पीड में ओवरटेक कर देंगे। तो देखते हैं वडोदरा स्टेशन पे हम कौन सी ट्रेन को ओवरटेक करने वाले हैं। तो आनंद के बाद अब वडोदरा हम क्रॉस करने वाले हैं और कोई ट्रेन को भी ओवरटेक करेंगे वडोदरा स्टेशन पे। Thirty seven point seven kilometre अब वडोदरा जंक्शन लेफ्ट रह गया है। तो फटाफट से पहुंचते हैं अपने वडोदरा स्टेशन की तरफ।
और यहाँ कार का डिब्बा में हम बैठे हैं और सामने से डब्ल्यू पी फोर के साथ कोई ट्रेन भी आ गई है, double one zero nine six Pune Ahmedabad Ahimsa express, और बहुत ही गजब स्पीड में हमें क्रॉस करती हुई। तो अभी तक हमें सिग्नल नहीं मिला है, ओ नो। तो ब्रेक्स लगाने पड़ेंगे हमें, क्योंकि अभी भी वो ट्रेन लूप लाइन पे नहीं गई है। तो मैंने तो सोचा था कि जब तक हम तीन किलोमीटर कवर करेंगे तब तक वो ट्रेन लूप लाइन पे पहुंच जाएगी। चलो पहुंच गई। तो अब हमें ब्रेक रिलीज़ कर देते हैं। तो ये बहुत प्रॉब्लम है कि ब्रेक इनिलाइज नहीं हो रहे हैं, पता नहीं क्यों। और ये बहुत ही इरिटेटिंग लगता है जब ब्रेक्स आप लगाते हो और वो इनिलाइज नहीं होते। और देखते हैं यहाँ पे कौन सी ट्रेन को हम ओवरटेक करेंगे। चलो मूड ख़राब करने से अच्छा है अपनी ट्रेन पे ही ध्यान दे, ऐसा तो छोटी छोटी गलतियाँ होती रहती है। तो देखते हैं यहाँ पे कौन सी ट्रेन है जिसे हम ओवरटेक करने वाले हैं। जितना हो सके उतना मैं एक्सीलरेट करने की कोशिश करूँगा। और ये हमारी तेजस एक्सप्रेस आप देख पा रहे हैं कि बहुत ही बढ़िया स्पीड में। अब देखना होगा कि कौन सी ट्रेन को ओवरटेक करती है। Thirty four point seven kilometre यहाँ से वडोदरा स्टेशन लेफ्ट है। तो चलो हंड्रेड प्लस की स्पीड तो हो ही गई। तो हंड्रेड प्लस की स्पीड पे हम कोई ट्रेन को ओवरटेक करने वाले हैं। देखते हैं कौन सी ट्रेन है। इसे तो वन ट्वेंटी हो जाएगी जब तक हम वो ट्रेन पे पहुंचेंगे। तो सामने डब्ल्यू जी फाइव खड़ा है फ्लैट बेड वडोदरा स्टेशन पे, और वडोदरा स्टेशन पे हम कोई ट्रेन को भी ओवरटेक कर रहे हैं। देखते हैं कौन सी ट्रेन है जिसे हम ओवरटेक कर रहे हैं। वडोदरा स्टेशन पे M E M U train है, तो ये M E M U train को हम ओवरटेक कर रहे हैं यहाँ पे वडोदरा स्टेशन पे। ये six nine double one four Ahmedabad Vadodara M E M U train जिसे हम ओवरटेक कर रहे हैं वडोदरा स्टेशन के आउटर पे। तो बहुत ही स्पीड हो गई, इतनी बढ़िया स्पीड में ओवरटेक नहीं करना था हमें। तो चलो थोड़ी स्पीड को कंट्रोल करते हैं।
तो चलो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, बाकी की मैं एक्टिविटी नेक्स्ट पार्ट में कवर करूंगा। और पार्ट वन का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके जाके आप देख सकते हो। और ये वीडियो को भी लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, तो बहुत ही आपका सपोर्ट रहेगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो। चलो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और सब्सक्राइब करके ही जाना है सबको। तो चलो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।